salman khan ने arshi khan को लगाई है फटकार Weekend Ka Vaar में। आइए बताते हैं आपको खबर डिटेल में, पर उससे पहले हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं शुल्का जवान और आप देख रहे हैं Moviez Adda. दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि salman khan ने इस बार साधा है निशाना arshi khan पर और लगाया है उनको बहुत अच्छा खासा फटकार। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि ये फटकार सुनते ही arshi khan की ये हालत हो गई कि उन्होंने डिसाइड कर दिया कि उनको अब बिग बॉस में नहीं रहना है। जहां पर बात उठाई थी salman khan ने विकास गुप्ता और अर्शी के बीच की जो नोकझोंक थी, जिस प्रकार का एक दोनों में एक इंसल्ट हुआ था, उस बात को उठाते हुए arshi khan को salman khan ये कहते हैं कि किसी के माँ-बाप पर आप कोई भी टिप्पणी नहीं कर सकती है और अगर मैं भी विकास के जगह होता तो मैं भी शायद वही करता जो विकास ने किया आपके साथ। और मैं आपको ये भी बता दूं कि salman khan ने ये भी कहा है arshi khan से कि जिस प्रकार से तुम बदतमीजी करती हो वो बदतमीजी बिग बॉस शो में कतई नहीं चलने वाली, और अगर आपको ये बदतमीजी ही करनी है तो जाइए कोई और शो ढूंढ लीजिए। इसी के साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं दोस्तों कि बिग बॉस में salman khan ने कभी भी किसी की भी, अ, ऊंची आवाज़ अगर कोई करता है तो वो तक नहीं सुनी है, तो arshi khan ने तो विकास गुप्ता के माँ-बाप पर टिप्पणी की है, तो ये बात तो कतई नहीं सुन के लेने वाले। तो ये बात सुनते ही जब salman khan उनसे कहते हैं कि कोई और शो ढूंढ ले, तब arshi khan उठकर बोलती है कि मैं बिग बॉस इस शो में नहीं रहना चाहती और मैं घर जाना चाहती हूँ। यहाँ तक कि arshi khan चलकर ऑलमोस्ट दरवाजे तक पहुँच गई है, पर आगे क्या वो शो छोड़कर जाती है या फिर शो में वापस आ जाएंगी? क्या लगता है आपको, क्या salman khan की ये फटकार सुनते ही arshi khan घर से बेघर हो जाएंगी? क्या कुछ है आपकी राय, ज़रूर बताइए हमें in the comments below. We are waiting to hear you. This is Shulka Chavan और आप देख रहे हैं Moviez Adda.